सो हेलो मेरे प्यारे प्यारे भाइयों, कैसे सब लोग? आई होप सब लोग बढ़िया होंगे। एंड आज की वीडियो में मैं आपको एक सॉल्यूशन देने वाला हूँ एक ऐसी प्रॉब्लम का जो कि है कि अगर आप अपने स्क्रीन को रिकॉर्ड करते हो, मतलब अपने गेम प्ले को रिकॉर्ड करते हो, तो आपका screen recorder ऑन होने के कारण आपका जो गेम है वो लैग करने लग जाता है, या फिर आप अगर यूट्यूब पे वीडियो डालते हो तो उसकी क्वालिटी ख़राब हो जाती है। तो बेसिकली आज की वीडियो में मैं अपने यूट्यूबर भाइयों की हेल्प करने वाला हूँ। एंड ये प्रॉब्लम मेरे साथ भी पहले होती थी, बट अब मैंने फिक्स कर ली क्योंकि मैंने थोड़ा बहुत छानबीन करी कैसे इनको ठीक करूँ। एंड आपको मैं वो बताने वाला हूँ कि आप कैसे इस चीज़ को ठीक कर सकते हो। तो इसका जो फर्स्ट पार्ट है वो है लैग कैसे अपना फिक्स करें अपने गेम प्ले का। तो वो मैंने यूट्यूब पर ऑलरेडी डाल रखा है, उस पर आपने बहुत अच्छा सपोर्ट दिखा रहा है अभी तक, तो इसी तरह उस पर सपोर्ट दिखाते रहना। उसका मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट सेक्शन में डाल दूँगा, ठीक है। तो आप वहाँ से उस वीडियो को देख लेना क्योंकि वो फर्स्ट पार्ट होगा, उसके बाद ही आप आगे, आगे की प्रोसेस करना। ओके सो गाइज, अगर आपके पास मिड एंड डिवाइस है या फिर एक लो एंड डिवाइस है तो पॉइंट नंबर वन तो यही आता है कि आपको कभी भी हैवी एप्लीकेशंस का यूज़ करना ही नहीं है। जिनका, जिन, जिन एप्लीकेशन का साइज़ ट्वेंटी एम बी से ज़्यादा है उनको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा हैवी एप्लीकेशन का यूज़ करोगे तो होगा ये कि वो ज़्यादा रैम कंज्यूम करेगा एंड उसके कारण क्या होगा कि आपका गेम जो है वो लैग करेगा। इसलिए हमेशा आपके पास अगर मिड एंड डिवाइस है, लो एंड डिवाइस है, तो आपको हमेशा लाइट एप्लीकेशन का यूज़ करना है, लाइट यानी कि छोटी एप्लीकेशन का यूज़ करना है, जिससे होगा ये कि वो रैम कम कंज्यूम करेगी एंड आपके गेम प्ले पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा, आपका रिकॉर्डिंग भी काफ़ी स्मूथ होगा एंड गेम प्ले इफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखता है वो। बट, uh, आपको कुछ सेटिंग्स का ध्यान रखना है एंड uh, कुछ एप्लीकेशन जो है मैं जो आपको सजेस्ट करूँगा, जैसे कि screen recorder no ads, A D B screen recorder, या फिर अगर आपके पास Inbuilt screen recorder है तो आप इन्हीं एप्लीकेशन का यूज़ करो, एक्स्ट्रा एप्लीकेशन की यूज़ करने की जरूरत नहीं है। तो बट इनमें भी आपको कुछ सेटिंग्स का भी ध्यान रखना पड़ता है, अगर आप वो सेटिंग्स बिगाड़ दोगे तो आपका रिकॉर्डिंग लैग करेगा। तो मैं आपको सेटिंग्स बता देता हूँ कि आपको क्या क्या, क्या सेटिंग्स रखनी चाहिए। सो गाइस, आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास है Redmi Note 8 Pro and मैं जो screen recorder यूज़ करता हूँ उसका नाम है screen recorder नो एड्स। मैं आपको इसकी सेटिंग्स बता देता हूँ, आपको भी यही सेटिंग्स रखनी है चाहे आप कोई सा भी ऐप यूज़ करो। ओके, तो रेजोल्यूशन आपको रखना है nineteen twenty by ten eighty P, या फिर आप फुल भी रख सकते हो। bitrate में आपको रखना है हमेशा टेन एम बी पी एस, ना ज़्यादा ना कम। कम रखोगे तो वीडियो क्वालिटी ख़राब हो जाएगी, ज़्यादा रखोगे तो आपका गेम प्ले लैग करेगा, इसलिए आपको हमेशा टेन एम बी पी एस रखना है। एंड जो एफ पी एस है उसको हमेशा सिक्सटी एफ पी एस रखना है, क्योंकि अगर आप सिक्सटी एफ पी एस रखोगे तो उससे होगा ये कि आपका गेम प्ले काफ़ी ज़्यादा स्मूथ दिखेगा। अगर आप फोर्टी एफ पी एस कर दोगे तो आपका भले ही गेम प्ले जो है वो सिक्सटी एफ पी एस चल रहा हो, बट रिकॉर्डिंग जो है वो फोर्टी एफ पी एस में ही होगा, तो आपको, आपका जो रिकॉर्डिंग हो वो ख़राब हो जाएगा। तो हमेशा सिक्सटी एफ पी एस में ही रिकॉर्ड करना, उससे नीचे रिकॉर्ड करना ही मत। ओके, तो ये थी कुछ सेटिंग्स, यही सेटिंग्स है। अगर आपको, आपको bitrate जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड रेजोल्यूशन, आपको उनके साथ छेड़छाड़ नहीं करनी है, जो मैंने बताया एग्जैक्ट आप वही रखो एंड आपका जो गेम प्ले है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ रन करेगा, रिकॉर्डिंग भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ होगी। तो गाइस देखो, अब मैं आपको बताने वाला हूँ फाइनल सेक्शन, जो कि है एक्सपोर्ट सेटिंग आपको क्या रखनी चाहिए जिससे आपका वीडियो जो है यूट्यूब पे उसकी क्वालिटी ख़राब ना हो। अब ये चीज़ें समझने वाली चीज़, देखो बहुत लोग आपको बोलेंगे कि आपने वीडियो की सेटिंग आप ये रखो कि मतलब फुल रखो, उसके bitrate फुल करके एक्सपोर्ट क्या करो, बट गाइस ये बिल्कुल भी सही तरीका नहीं। मैंने बहुत सारी वीडियो देखा है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ये बिल्कुल भी सही तरीका नहीं है, क्योंकि अगर आप फुल एक्सपोर्ट करोगे तो यूट्यूब जो है, अगर आपने सेवन ट्वेंटी पी रेजोल्यूशन पे वीडियो अपलोड करी है तो यूट्यूब सेट है कि आपकी वीडियो को कंप्रेस कर देगा Four to five M B P S में। अगर आपने bitrate बढ़ा करके एक्सपोर्ट किया है तो आपकी वीडियो की क्वालिटी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। तो आपको करना ये है कि आपको सेवन ट्वेंटी पी पे एक्सपोर्ट करना है एंड क्या करना है कि आपको जो bitrate है उसको हमेशा seven to eight bit rate पे सेट करके एक्सपोर्ट करना है। इससे क्या होगा कि अगर आपका यूट्यूब जो है वीडियो कंप्रेस करता भी है तो ज़्यादा कंप्रेस आपका वीडियो नहीं होगा, जिससे क्या होगा यूट्यूब पे आपके वीडियो की क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी दिखेगी। अब यूट्यूब वीडियो कंप्रेस इसलिए करता है ताकि आपका जो व्यूअर है उसको सारा डाटा अपना ख़त्म ना करने, करना पड़े, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अगर सारा डाटा अपना व्यूअर आप ख़त्म कर देगा आपको देखने, आपको, आपको देखने में तो और क्या दिखेगा वो। इसलिए यूट्यूब करता है आपको कंप्रेस कर देता है आपकी वीडियो को, सॉरी आपको नहीं, यूट्यूब आपकी वीडियो को कंप्रेस कर देता है ताकि व्यूअर का डाटा कम से कम ख़त्म हो, ओके, और वो ज़्यादा इंजॉय कर सके यूट्यूब को। तो बस यही थी, आपको हमेशा ten eighty P ten M B P S पर रिकॉर्ड करना है और एक्सपोर्ट सेटिंग सेवन ट्वेंटी पी और bitrate रखना है seven to eight M B P S, okay. And recording मैंने आपको बता दिया, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उन दोनों एप्लीकेशन का, E D V screen recorder और screen recorder नो एड्स, इन दोनों का एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बस गाइज आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक bye bye, take care, have fun and enjoy.